फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो मेनली इसलिए है कि किस तरह से हम अपने काम को कंटिन्यूअसली जारी रख सकते हैं, वो क्या तरीके हैं जिससे हम अपने मन को समझाकर हम लगातार आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है मेंटली या साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम। हम इससे कैसे बच सकते हैं? तो प्लीज़ फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको मेरे शब्द समझ में आएंगे, नहीं तो हो सकता है कि कुछ लोग मेरी बातों को गलत तरीके से समझ लें। सबसे पहले बात करते हैं समस्या की, कि समस्या क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, कई बार हमारी लाइफ में हमसे ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिससे हमें पछतावा होता है। अब उस पछतावे के कारण हमारा इतना सारा समय निकल जाता है कि हमें पता भी नहीं चलता, और जब समय गुजर जाता है तो अब हमें उस समय के कारण पछतावा होने लगता है कि मैंने तो इतना समय बेकार कर दिया। तो ये पछतावा बहुत बड़ी चीज़ है। इस पछतावे को हम कैसे छोड़ सकते हैं, ये एक बहुत बड़ी समस्या है। इसके अलावा इस पछतावे के कारण हमारा जो कंटिन्यूसली काम होता है वो रुक जाता है, वो काम पूरा या सही से नहीं हो पाता। इसके अलावा ये समस्या तब और बढ़ जाती है जब कोई चीज़ हमारी कंट्रोल में नहीं होती, तब भी हम उसकी चिंता करने लगते हैं। इस कारण से भी हमारा बहुत ज़्यादा समय वेस्ट हो जाता है। लाइक कोई चीज़ हमारे कंट्रोल में है नहीं, बट हमें लग रहा है कि नहीं, मुझसे कुछ गलती हुई है या कैसे होगा आगे, हम उसकी चिंता कर रहे हैं और टाइम वेस्ट कर रहे हैं। तो इन समस्याओं से हम कैसे उभर कर निकल कर आ सकते हैं सामने, इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको तीन बातें याद रखनी है। ये जो तीन बातें हैं वो आपको पहले भी पता है, बट प्लीज़ इस वीडियो में एक बार और समझ लीजिए इसका कैसे यूज़ करना है। तो पहली बात है, ये जो मंत्र है वो है भगवत गीता से लिया गया है, श्रीमद् भगवत गीता का ये शब्द है, ये है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। ये जो पहला मंत्र है ये आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। जब कभी भी आप पछतावे पछतावा करते हो या कुछ गलत हो जाता है तो आप अपने आप से कहिए कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। अभी मैं इनको समझाऊंगा। इसके अलावा दूसरा मंत्र है कि जो होने वाला होता है वो होकर रहता है। और तीसरा मंत्र है कि भगवान की मर्जी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता। देखिए दोस्तों, ये जो तीन मंत्र हैं, इसके मंत्र, इन तीनों बातों को ध्यान से समझिए। जब कभी भी आपसे कोई गलती हो जाती है तो आप उस गलती को सुधारने पर कोशिश कीजिए, बल्कि पछतावा मत कीजिए। आप उस गलती को पछतावा कर कर टाइम वेस्ट मत कीजिए अपना, आप उसकी चिंता मत कीजिए। अब आप इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश कीजिए। अब वो इम्प्रूवमेंट कैसे आएगी तो आप अपने माइंड को समझाएं।
आप अपने दिमाग से कहें कि देखो, जो होता है अच्छे के लिए होता है और जो होने वाला होता है वो होकर रहता है, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, बट हाँ अगर मेरी गलती है तो ठीक है, मैं अब आगे इसे सुधारने की कोशिश करूँगा, जो हो गया सो हो गया, ठीक है। और भगवान की मर्ज़ी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता है, तो इसमें भी भगवान की कोई मर्ज़ी होगी, इसलिए चलो अब हम आगे काम करते हैं। तो इस तरह आप अपना आगे नेक्स्ट काम कर सकते हैं। तो आप अपने जो पिछला काम था उस पर टाइम वेस्ट मत कीजिए, आप आगे बढ़िए। अब इसे हम कुछ उदाहरणों से समझते हैं। पहला उदाहरण है कि मान लीजिए कि आप एग्ज़ाम देने गए और आपका पहला एग्ज़ाम मतलब सही नहीं गया, ज़्यादा अच्छा आपका एग्ज़ाम नहीं गया। आप घर आए, आपको लग रहा था पहले कि आप पास हो जाएंगे, बट घर आए आप तो आपको अब डर लगने लगा, अब आपको उसकी चिंता सताने लगी, आपको लगने लगा कि हो सकता है कि मैं अब इसमें फ़ेल हो सकता हूँ। बट आप इतना पेपर करके आए हैं कि आपको विश्वास है कि लगभग आप पास भी हो जाएंगे, बट फिर भी आपकी चिंता बढ़ रही है और आपको लग रहा है कि मैं फ़ेल भी हो सकता हूँ। अब धीरे धीरे आप डिप्रेशन में जाना शुरू कर दिया आपने। अब आपको ये चिंता सताने लगी कि अब तो मैं फ़ेल हो सकता हूँ और आपको दो दिन बाद नेक्स्ट एग्ज़ाम भी देना है। तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या कर रहे हैं, आप चिंता करके अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं और आप नेक्स्ट एग्ज़ाम की, अगले एग्ज़ाम की तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं। ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए अपनी चिंता को, अपने पछतावे को अपने इम्प्रूवमेंट में बदलो, अपने सुधार में बदलो। इसके अलावा एक उदाहरण और ले लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि आप कंटिन्यूअसली एक काम करना चाहते हैं, आपका मेन कोई फोकस है, मेन कोई काम है जिसमें आप मन लगाकर काम करना चाहते हैं, बट आपके पास कोई दूसरा काम आ जाता है जिसके कारण आपको वो काम छोड़ना पड़ता है। इसके अलावा आप पछता रहे हैं या कुछ दूसरी बातें हैं जिसके कारण आप उस काम को नहीं कर पा रहे हैं। अब हो सकता है कि वो काम आपका पढ़ाई हो या आपका कोई दूसरा काम हो। अब ऐसे सिचुएशन में जब आपको नए सिरे से टाइम मिलता है आपको अपना काम करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, कुछ भी करने के लिए, तब आप सोचते हैं कि अरे यार मैंने तो पहले इतना टाइम वेस्ट कर दिया है, अब आपसे वो वाला काम दोबारा नहीं हो पाता है। आपकी जो लय होती है वो ख़त्म हो जाती है और आपको दोबारा लय बनाते बनाते काफ़ी सारे घंटे आपके बीत जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी सिचुएशन में आप ये कर सकते हैं कि इन सारी जो बातें जो अभी मैंने बताई, इन बातों से अपने मन को समझाइए कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, अब मुझे आगे काम करना है, जो हो गया सो हो गया, जो होता है वो भगवान की मर्जी से ही होता है। लगभग कुछ ऐसा बोलकर आप अपने माइंड को समझाएं और आगे काम करने पर ध्यान दें कि अब मुझे आगे करना है। और जो चीज़ आपके कंट्रोल में नहीं थी उसके लिए पछतावा बिल्कुल भी मत कीजिए। जिस चीज़ जिस चीज़ की आप चिंता कर रहे हैं वो अब आपके अगर कंट्रोल में नहीं है तो उसके लिए आप बिल्कुल भी पछतावा ना करें, बल्कि उसको सुधारने के लिए आगे आने वाली चीज़ों पर, आगे आने वाले टाइम पर फोकस करें और उसका यूज़ करें।
आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो तो प्लीज़ comment करके एक बार ज़रूर बताएं। Thank you.